असलावनेकुमारियों कैसे हैं आप सब भूखे कि आप लो सब खरीय से होंगे और मैं हो शकुफता लिए और कैस्टाल लिंक सदर मैं आपको वेलकम करते हैं आज आज अब बहुती इंट्रस्टिंग वैप टोव लपिन कि बटन क्रिएट करने जा रहें वीडियो को आट तक लिखेंगा इस वारी इंफरमेटिव और अगर आप चाल को में तक सब्सक्राइब ने तो सब्सक्राइब कर लिजेगा वीडियो को लाइक करना शेयर करना और गुट कमेंट पास करना मत भूदिएगा वी नीद और यूर्श बटन क्रिएट कर लेते हैं सब्सक्राइब के लिए लिए। आध यहां पर में बटन क्रिएट कर लेतीук और इसके अंदर कुछ क्क्लास्स क्रिएट करनी है तो पहले मैं पड़ी क्लास यहां पर create करती हूं और इसका नाम में रख देती हूं full rounded इसी के अंदर हम एक span का tag ले लेते हैं और उस span के tag के अंदर जो हमें text show कराना है वो मुसके अंदर लिख दे तब यहां पर चले मैं simple सा tag लिख देती हूं होवर होवर मी ठीक है इसी के साथ साथ अब इसी बटन के अंदर एक डिफ की class create करते जिसका नाम हम रख देते हैं border और इसी के साथ हमें कोड़ class बना लेते हैं जो कि हमने उपर बनाई है सब फुल राउंड़ेड तो यहां तक हमारा जो है वह काम complete हो गया है HTML का move on the CSS CSS को बहुत ही देहां से देखिए का सबसे पहले बटन पर आ जाते हैं और बटन की class यहां पर call कर लेते हैं सो font size में रख रही हूं है यहां पर 16px इसी के साथ साथ position में relative रख लेते हूं and after that we are going to implement the margin margin we are going to take auto padding रख लेते हैं इसकी 1 e.m. 2.5 e.m. again 1 e.m. and अच्छा यह आप इस तरीके से भी कर सकते हैं 1 e.m. 2.5 e.m. भी आप रिख सकते हैं so border को हम कर देते हैं none इसका जो by default border है वो बन हो जाएगा इसी के साथ background color में ले लेते हूं green so यहां में कोई भी code बगदा नहीं add करी इसी के साथ साथ में transition implement कर देते हूं all 0.1 second linear इसी के साथ box shadow implement कर देते हैं इसके अंदर 00.4 e.m. 1 e.m. and RGB color implement कर देते हैं यहां पर 0 tap 0 0.1 ठीक है जाए move on the next वह हम आते हैं बटन active की sudo class add कर रहे हूं इसमें transform scale के अंदर हम 0.95 value add कर देते हैं ठीक है इसी के साथ साथ हम आ जाते हैं बटन span पर बटन के अंदर हमने span get किया था so यहां पर जो color है font का मैं उसको white रख देते हूं इसी के साथ साथ अब मैं button border पर आ जाते हूं okay so position को रखते हैं absolute border हम provide कर देते हैं 0.15 em solid and then white ठीक है जी इसी के साथ साथ transition implement कर जाते हैं all 0.3 second 0.08 second and linear इसी के साथ साथ guys we are going to implement top हम रख देते हैं 50% left भी हम रख देते हैं 50% इसी के साथ साथ हम यहां पर with रख देते हैं button की 9 em और height में लग देती हूं 3 em is quite enough इसी के साथ साथ transform implement कर देते हैं translate के अंदर value minus 50% इसी के साथ बटन होबर के प्रॉपर्टी पर आ जाते हैं तो जब माउस लेके जाएंगे तो effect implement करना चाहते हैं आप यहां पर implement तो इसी के साथ साथ में एक border के class भी कॉल कर देते हैं so display को हम रखते हैं block इसी के साथ साथ हम यहां पर जो width है उसको रखते हैं 9.9 em and height हम रख देते हैं इसकी 3.7 em ठीक है जी इसी के साथ साथ अब हम आते हैं जो हमने rounded class बनाई थी so मैं यहां पर full rounded की class पर आ जाते हूं और यहां पर जो border radius implement कर रहे हैं it's a 2 okay थोड़ा सा बढ़ा देते हैं 3 em कर देते हैं depend करता आपके उपर आप इसको increase or decrease करना चाहते अपने अपने असानी के लिए आप इसको बढ़ा भी सकते हैं और कम भी कर सकते हैं तो इस totally depend on you so guys यहां तक हमारा HTML or CSS driver complete हो गया आप इसको run कराते हैं then we are going to share the results with you so left click करते हैं इसको run कराके आपके साथ results share करता है so बहुत ही nicely effect button that create होगा अच्छा यह दिखे लिगा अभी वह क्लरली नहीं क्या बागरों कलर रहा हम like fill करते हैं अच्छा हमें clearly दिख जाए so body पर आदकर हम यहां पर एक style set कर लेता है अच्छा background color background color मैं यहां पर black रखते हूं ठीक है इसको अब रवल करते हैं so now you can see the result result जो आपको दिखाना जाते है result वो यह था अच्छा होवर पर मैं यहां पर करसल में pointer add करते हैं so यहां पर जो होवर की class है उस पर आजाते हैं और यहां पर हम करसल को pointer add करते हैं थोड़ा सा अच्छा effect देता है जब यह mouse होवर हो तो कोशिश किया करें कि आप उस पर करसल become a pointer रहते हैं तो थोड़ा साथ को जूँ करते हैं तो इसा वरी नाइस effect if you want to implement the button style तरीके से आप button implement कर सकते हैं अपने work अंदर so I hope guys lecture जो हो clear हो गया होगा so video को like करना share करना good comment pass करना we need all your support and love आपना बहुत सारा खायाल रखेगा अलाहाफ़